Hello viewers, welcome to Kusum's kitchen. मैं हूँ वंदना और आज मैं बना रही हूँ ये चटपटी चटाकेदार तीखी तीखी चटनियाँ। पहले हम बनाएंगे यहाँ पर धनिए और पुदीने की तीखी चटनी यानी कि hari chutney, और फिर हम उसके बाद बनाएंगे हमारी लहसुन और सूखी मिर्च की चटनी। दोनों ही चटनियाँ बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, बहुत हॉट स्पाइसी और मज़ेदार होने वाली है, जो आपके किसी भी चाट के साथ में या फिर आप किसी भी स्नैक के साथ में बहुत अच्छे से एंजॉय करने वाले हैं। बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि मेरी ऐसी यम्मी टेस्टी और डिलीशियस वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। पहली बार मेरे चैनल पर आए तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चटनियों में पहले हम बनाएंगे हरे धनिए और पुदीने की चटनी यानी कि hari chutney. तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक बंडल हरा धनिया, और धनिया जो है वो स्टेम्स के साथ ही लिया है, यानी कि इसके जो डंठल हैं उसी के साथ में हमने हरा धनिया लिया है। और इन सारी चीज़ों को हम ग्राइंडर जार में डाल रहे हैं। और ये है मेरे पास mint यानी कि पुदीना। पुदीना आप इसका हाफ ले लें, जितना आपने धनिया लिया है उसका हाफ आप पुदीना ले लें। साथ ही में हम इसमें डालेंगे हाफ स्पून क्यूमिन सीड और जीरा सीड, और मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ स्पून सॉल्ट और नमक। यहीं पर हम डालेंगे चाट मसाला हाफ स्पून। और इसे तीखा और स्पाइसी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ग्रीन चिलीज़ डाली हैं तीन। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लें। ये है मेरे पास garlic और लहसुन की तीन कलियाँ। जिंजर हम इसमें डालेंगे वन इंच यानी कि अदरक का टुकड़ा, और साथ ही में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ तीन आइस क्यूब्स। आइस क्यूब्स मैंने इसमें क्यों डाले हैं वो आपको मैं आगे चल के बताऊँगी। बस इन सारी चीज़ों को हमने ग्राइंडर जार के अंदर ग्राइंड कर लेना है। सो, हमने चटनी को पीस लिया है और आप देख सकते हैं हमारी चटनी बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो गई है और बिल्कुल ग्रीन बन करके रेडी हुई है। अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक सर्विंग बॉल के अंदर। तो अब मैं बताती हूँ कि मैंने इसके अंदर आइस क्यों डाला था। आइस डालने से हमारी जो चटनी है वो बिल्कुल ग्रीन रहती है और बिल्कुल फ्रेश रहती है। आप चाहें तो इसमें नींबू भी डाल सकते हैं, पर नींबू डालने से भी चटनी का कलर काला हो जाता है। अगर आप इसे स्टोर कर रहे हैं तो आप इसमें नींबू ना डालें, अदरवाइज़ ये बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। आप इसे सर्व कर सकते हैं स्टार्टर, स्नैक और चाट पकौड़े किसी भी चीज़ के साथ में। अब नेक्स्ट टाइम जब भी चटनी बनानी है hari chutney तो मेरे तरीके से बनाएं, आपको बहुत पसंद आने वाली है। चलिए अब हम बनाते हैं नेक्स्ट चटनी यानी कि रेड लहसुन और mirchi ki chatni. तो यहाँ मैंने एक कप लाल सूखी जो मिर्च होती है उसे उसके बीज निकाल करके उसे मैंने गर्म पानी में डाल करके छः घंटे के लिए भिगो करके रख दिया था। आपको मैं दिखा रही हूँ छः घंटे के बाद, छः घंटे के बाद मैंने इसमें से जो चिली है वो निकाल लिया और जिसका जो पानी है वो ड्रेन आउट कर दिया है।
इसके अंदर सीड आपको कुछ कुछ दिख रहे होंगे, अदरवाइज़ मैंने इसके सारे सीड्स हटा दिए थे। और इसके बाद ये काफ़ी अच्छे से फूल चुकी थी। मैं इसमें डाल रही हूँ 10 से 12 लहसुन यानी कि garlic क्लॉ, और साथ ही में मैंने यहाँ पर हाफ स्पून नमक डाल दिया है। अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के बाद हमारा बिल्कुल स्मूथ एकदम परफेक्ट कलर की चटनी रेडी हो चुकी है। मैं इसे ट्रांसफ़र करके आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितना औसम एकदम ब्राइट रेड इसका कलर है। बिल्कुल मार्केट जैसी चटनी आप घर पे बना सकते हैं। अगली बार आप जब भी चटनी बनाएं रेड वाली तो मेरे तरीके से बनाएं। अब मैं इसमें स्क्वीज़ करी हूँ एक लेमन को, जिसमें प्रिजर्वेटिव का काम करेगा, और आप इसे फ्रीज़ में रख करके कम से कम 10 से 15 दिन तक एंजॉय कर सकते हैं। आप इसे चाट पकौड़े के साथ तो सर्व कर ही सकते हैं, उसके अलावा आप इसे ग्रेवीज़ में भी डाल सकते हैं और कोई भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना रहे हैं उसमें भी यूज़ कर सकते हैं। इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी। और ये जैसे कि कलर से लग रही है कि बहुत स्पाइसी है, ये स्पाइसी नहीं है क्योंकि जो इसके अंदर स्पाइसीनेस थी वो थी उसके सीड्स में, जो हमने सीड्स हटा दिए थे। चटनी हमारी बिल्कुल रेडी है। आप इसे मोमोज़ के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बस मोमोज़ के साथ सर्व करना है तो आप इसमें तड़का लगा दें लहसुन और अदरक का, और उसके बाद बिल्कुल रेडी है हमारी चटनी मोमोज़ के साथ भी सर्व करने के लिए। तो ये बन जाएगी मोमोज़ चटनी, क्योंकि सेम प्रोसेस है। नेक्स्ट टाइम आप भी बनाएं। Thanks for watching. Subscribe करें मेरे चैनल को।